नमस्कार। Road safety and motor vehicle regulation से रिलेवेंट आज अपना नया टॉपिक में लेकर आया हूँ ई-रिक्शा एंड ई-कार्ट के बारे में। जैसा कि अभी आपने देखा होगा कि भारतीय सड़कों के ऊपर बहुत सारे आपको विभिन्न कंपनियों के ई-रिक्शा और ई-कार्ट आपको दिखाई देते हैं। तो ई-रिक्शा ई-कार्ट कहते किसे हैं, है ना, और ई-रिक्शा ई-कार्ट का जो परमिट का क्या प्रोविजन है, इनके फिटनेस का क्या प्रोविजन है, इनके रजिस्ट्रेशन का क्या प्रोविजन है, क्या इनका रजिस्ट्रेशन जरूरी है या नहीं है, तथा अगर इनका लाइसेंस है तो इनका लाइसेंस का प्रोविजन क्या है, क्या इनका एलएमवी का लाइसेंस ही इनके लिए है या अलग से लाइसेंस बनेगा, क्या इनके टैक्स है, इसके बारे में आज अपन डिटेल में डिस्कस करेंगे कि ई-रिक्शा और ई-कार्ट के क्या-क्या प्रोविजंस होते हैं motor vehicle एक्ट के अंदर। मैं Kailash Sharma, motor vehicle inspector. अगर पूर्व के मेरे वीडियो आपको अच्छे लगे हैं या फिर मेरे चैनल पर आप प्रथम बार आए और अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe कर ले, जिससे कि road safety, motor vehicle regulations and motor vehicle taxation से रिलेवेंट और भी जो इंटरेस्टिंग वीडियो है आपको तुरंत मिल सके। तो अपन स्टार्ट करते हैं। ई-रिक्शा ई-कार्ट के लिए क्या कहा गया है? Transportation for seamless clean mobility, employment and livelihood, यानी कि है ई-रिक्शा ई-कार्ट है एक प्रकार से सीमलेस या निर्बाध रूप से सड़कों पर चल सकते हैं। क्लीन मोबिलिटी यानी कि ये बैटरी ऑपरेटेड होता है, यानी इनके द्वारा कोई भी एमिशंस नहीं होता है, तो इसलिए ये क्लीन मोबिलिटी देते हैं। थर्ड, एम्प्लॉयमेंट, जो रोजगार के लिए भी ई-रिक्शा और ई-कार्ट बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। एंड लाइवलीहुड और आजीविका के लिए भी बहुत ही भूमि, अच्छी भूमिका ई-रिक्शा और ई-कार्ट निभा रहे हैं। तो अब आगे बढ़ते हैं हम e-rickshaw and e cart. सबसे पहले provisions, central motor vehicle act 1988 के सेक्शन 2A और रूल 2CB एंड 2CC के अंदर ई-रिक्शा एंड ई-कार्ट को डिफाइन किया गया है कि भाई ई-रिक्शा और ई-कार्ट कहते किसे है, क्योंकि ये बैटरी से चलने वाले व्हीकल है यानी electric vehicle है, और एक दूसरी इलेक्ट्रिक कार वगैरह है, टू व्हीलर है, वो भी इलेक्ट्रिक से चलने वाले व्हीकल होते हैं। तो इन दोनों में क्या फर्क है, है ना, ई-रिक्शा और ई-कार्ट किन्हें कहेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले अपन इसको डेफिनेशन में देखते हैं। सबसे पहले कैरिंग, ई-रिक्शा के केस के अंदर three wheeled battery operated for carrying passenger on hire और रिवार्ड, यानी कि ऐसा तिपहिया यान, ऐसा थ्री व्हीलर जो कि यात्रियों को ढोने के लिए किराए व भाड़े पर संचालित होता है, वह ई-रिक्शा की परिभाषा के अंदर आएगा। ऐसे कैसे ई-कार्ट के अंदर three wheeled battery operated for carrying goods on hire और रिवार्ड, यानी कि ऐसा माल ढोने वाला वाहन, तिपहिया वाहन, बैटरी से चलने वाला जो कि किराए भाड़े पर माल ढोने का कार्य करता है, वो ई-कार्ट की डेफिनेशन के अंदर आएगा।
नेक्स्ट है कैपेसिटी। ई-रिक्शा के अंदर फोर प्लस ड्राइवर, ठीक है ना, and forty KGs luggage for passenger, ठीक है ना, यानी कि चार प्लस एक ड्राइवर मैक्सिमम इतनी कैपेसिटी हो सकती है, तथा 40 किलो जो अंदर पैसेंजर बैठे हैं उनका लगेज हो सकता है, इससे ज्यादा इसमें अलाउ नहीं होता है। फिर है ई-कार्ट। ई-कार्ट के अंदर 310 kilogram luggage load and plus driver, यानी कि इसके अंदर एक ही ड्राइवर होगा और 310 किलोग्राम तक यह ई-कार्ट लोड कैरी कर सकता है, वो ई-कार्ट की डेफिनेशन के अंदर आएगा। नेक्स्ट है power of motor. Power of motor e rickshaw के अंदर अप टू 2000 वाट यानी 2 किलो वाट तक, और ई-कार्ट के अंदर भी 2 किलो वाट तक उनकी पावर की मोटर हो सकती है। फोर्थ मैक्सिमम स्पीड, इनकी जो मैक्सिमम स्पीड है ई-रिक्शा और ई-कार्ट की वो 25 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। यानी कि अगर ई-रिक्शा को अपन डिफाइन करें तो अगर ये चारों कंडीशन वो फुलफिल करता है कोई व्हीकल तो वो ई-रिक्शा की डेफिनेशन में आएगा। और ई-कार्ट के बारे में बात करें तो ये चारों अगर डेफिनेशन सॉरी प्रोविजन फुलफिल करता है तो ई-कार्ट की परिभाषा के अंदर आएगा। अगर इनमें से कोई भी एक वो फुलफिल नहीं कर रहा है तो वो ई-रिक्शा या ई-कार्ट की डेफिनेशन में नहीं आएगा, वो सिंपल बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल की श्रेणी के अंदर आएगा। डॉक्यूमेंट्स, यानी कि ई-रिक्शा और ई-कार्ट आप कोई चलाते हैं, ठीक है ना, या खरीदते हैं तो इसके लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होती है, यानी सड़क पर जब ई-रिक्शा और ई-कार्ट चलता है तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट उसको साथ में रखने चाहिए। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, ई-रिक्शा के लिए भी रजिस्ट्रेशन होगा और ई-कार्ट के लिए भी रजिस्ट्रेशन अनिवार्य है, मैंडेटरी है। Next fitness certificate, e rickshaw और ई-कार्ट एक ट्रांसपोर्ट कैटेगरी का व्हीकल, ट्रांसपोर्ट कैटेगरी के अंदर इसको रखा गया है, इसलिए दोनों के अंदर ही जैसे ट्रांसपोर्ट व्हीकल के लिए फिटनेस आवश्यक है, ऐसे कैसे इनके लिए भी फिटनेस सर्टिफिकेट की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है परमिट। ई-रिक्शा और ई-कार्ट को परमिट से एग्जेम्पशन रखा गया है motor vehicle एक्ट के अंदर, यानी इनके लिए कोई भी परमिट की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट है insurance. E rickshaw e cart एक व्हीकल की कैटेगरी में आता है, इसलिए दोनों के ऊपर इंश्योरेंस की भी आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है पीयूसी, क्योंकि यह एक बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल है इसलिए इनमें कोई भी किसी प्रकार का एमिशन नहीं होता है, इसलिए कोई भी इसके पीयूसी की आवश्यकता, पोल्यूशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट है टैक्स। टैक्स के केस में if applicable as per state taxation act दोनों के अंदर, ठीक ना, यानी कि जो इनका टैक्स है, ज्यादातर स्टेट गवर्नमेंट का स्टेट गवर्नमेंट ने बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल को टैक्स से एग्जेम्प्टेड कर रखा है फिलहाल, क्योंकि ज्यादातर स्टेट गवर्नमेंट है बैटरी से चलने वाले व्हीकल को ज्यादा से ज्यादा प्रमोट करना चाहती है, ज्यादा से ज्यादा इनकी संख्या इनकी होनी चाहिए जिससे कि पोल्यूशन कम से कम हो, एनवायरनमेंट सेफ रहे। इसके लिए ज्यादातर गवर्नमेंट इनको टैक्स से एग्जेम्पशन कर रखा है। तो ये आपको वहां से कंफर्म होगा कि किस स्टेट ने टैक्स लगा रखा है, किस स्टेट ने एग्जेम्पशन कर रखा है या किसी स्टेट ने पार्शियली लगा रखा है। तो यह स्टेट टैक्सेशन एक्ट के ऊपर डिपेंड करेगा। ऐसे मैं राजस्थान में बता दूं, राजस्थान के लिए इन दोनों को ई-रिक्शा और ई-कार्ट को शत प्रतिशत टैक्स से एग्जेम्पशन कर रखा है। अब यहाँ पे आती है इनकी वैधता। जैसे रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट की वैधता जैसे नॉर्मल व्हीकल की पंद्रह साल होती है, ऐसे कैसे इस व्हीकल की भी पंद्रह साल होगी। फिर आती है फिटनेस सर्टिफिकेट की। फिटनेस सर्टिफिकेट की अपन नॉर्मल व्हीकल के अंदर पहले दो साल होती है और फिर प्रत्येक साल के लिए होती है, लेकिन ई-रिक्शा और ई-कार्ट का फिटनेस सर्टिफिकेट है वो प्रत्येक तीन साल के लिए होता है। उसके बाद है इंश्योरेंस सर्टिफिकेट। इंश्योरेंस सर्टिफिकेट यानी हर साल जो इंश्योरेंस इसका जैसे दूसरे व्हीकल के अंदर होता है, इसी प्रकार इस व्हीकल के अंदर भी होता है। तो ये होता है जब ई-रिक्शा और कोई कोई ई-कार्ट का संचालन करते हो आप, तो ये ये डॉक्यूमेंट आपको साथ में होने चाहिए। और जो एनफोर्समेंट स्टाफ है, पुलिस स्टाफ है, अगर इन व्हीकल को चेक करे तो उस समय ये दस्तावेज उनको चेक करने चाहिए। नेक्स्ट है ड्राइविंग लाइसेंस। ई-रिक्शा और ई-कार्ट के ड्राइविंग लाइसेंस के लिए आपको अलग से लाइसेंस बनाना पड़ेगा, क्योंकि ई-रिक्शा और ई-कार्ट को एक अलग श्रेणी के अंदर परिभाषित किया है। ई-रिक्शा खुद एक अलग श्रेणी है और ई-कार्ट वो भी एक अलग श्रेणी है। तो इसके अंदर आपका जो सिंपल लाइट MOTOR VEHICLE का लाइसेंस है वह लाइसेंस इसके अंदर काम नहीं आएगा। ई-रिक्शा और ई-कार्ट चलाने के लिए आपको अलग से लाइसेंस के अंदर इनका एंडोर्समेंट कराना पड़ेगा और यह बनवाना पड़ेगा। इसके लिए क्या जरूरत है लाइसेंस के लिए? No need a DL of one year old LMV licence, क्योंकि जैसे मैंने कहा यह कि एक ट्रांसपोर्ट व्हीकल है, ठीक है ना, और ट्रांसपोर्ट व्हीकल के लिए जैसे अपन लाइसेंस बनाते हैं, ठीक है ना, हैवी के ट्रांसपोर्ट के लिए, तो उस समय आपको एक साल पुराना लाइट का लाइसेंस होना चाहिए, तभी आपको ट्रांसपोर्ट के श्रेणी का लाइसेंस मिलता है। तो इस केस के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है, इसमें आप सीधे ही ई-रिक्शा और ई-कार्ट का लाइसेंस बना सकते हैं। नेक्स्ट है minimum training required for ten days from any institute authorised by the state government, यानी कि कोई भी जो इनको लाइसेंस लेने के लिए आपको एक न्यूनतम दस दिन का ट्रेनिंग सर्टिफिकेट या ट्रेनिंग कोर्स आपको लेना पड़ेगा। यह ट्रेनिंग कोर्स कहां से लेंगे? इसके लिए कोई भी अगर स्टेट से ऑथराइज सेंटर है वहां से ले सकते हैं, स्टेट गवर्नमेंट से। इसके अलावा ज्यादातर आज के समय के अंदर जो ई-रिक्शा के मैन्युफैक्चरर्स हैं या डीलर हैं उनके द्वारा ही यह ट्रेनिंग आज की तारीख में ज्यादातर दी जा रही है। तो वो आपको दस दिन का ट्रेनिंग सर्टिफिकेट साथ में लगाना पड़ेगा, तभी लाइसेंस आपका बनेगा। Also subject to such condition as may be prescribed. इसके अलावा और भी जो कोई शर्तें हैं जो समय समय पर सरकार द्वारा निर्धारित की जाती है, वो शर्तें आपको फुलफिल करनी पड़ेगी। तो साथियों, ये थी ई-रिक्शा और ई-कार्ट के बारे में मैंने जानकारी देने की कोशिश की है। आशा करता हूँ कि ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, लाइक करें और subscribe करें। Jai Hind-Jai Bharat.